Hello everyone and welcome back to another video. तो फ्रेंड्स, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको सिस्को की एक फ्रेशर जॉब के बारे में बताया था। तो अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो उसे जरूर देखना एंड उस जॉब के लिए भी जरूर अप्लाई करना। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनीज के लिंक मिलेंगे, अगर आपने उनके लिए अप्लाई नहीं किया है तो उनके लिए भी जरूर अप्लाई करना। काफी लिंक अभी भी एक्टिव हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक और न्यू फ्रेशर जॉब के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी नोटिफिकेशन एक्सेंचर की तरफ से आई है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बताऊंगा आपके यहाँ पे जॉब में क्या जॉब रोल होने वाला है, क्या जॉब लोकेशन होने वाली है, कौन कौन इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसमें आपको free courses, internships and fresher job से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। एंड अगर आपका कोई डाउट होता है तो हमें डायरेक्टली पूछ सकते हैं, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं एक्सेंचर की जॉब के बारे में। तो आपका यहाँ पे जो जॉब रोल होने वाला है वो आपका यहाँ पे एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर का होने वाला है। एंड आपको यहाँ पे इस कंपनी में एक टीम मिलेगी जिसके अंदर आपको developing, designing and maintaining technologies का काम करना होगा। साथ ही आपको यहाँ पे build, design, test, assemble, support and configure application using business requirements का काम भी करना होगा। एंड आपको यहाँ पे पार्टिसिपेट करना होगा development of automation solutions, new functionality and technologies के अंदर भी। बेसिकली आपको यहाँ पे इस जॉब में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम मिलने वाला है, जिसके अंदर आपको बैक एंड या फ्रंट एंड पे काम करना होगा। एंड नीचे आपको यहाँ पे इन्होंने कुछ स्किल्स बताई हैं जो कि आपके पास होनी चाहिए इस जॉब में। तो आपको यहाँ पे जो भी बिजनेस के इश्यूज होते हैं उन्हें रिसॉल्व करना होगा। एंड आपके यहाँ पे फास्ट लर्निंग स्किल भी होनी चाहिए ताकि आप न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज के बारे में जल्दी से सीख पाएं। एंड आपके अंदर good analytical and problem solving skill भी होनी चाहिए। साथ ही आपकी यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छी होनी चाहिए। और भी आपके यहाँ पे काफी चीजें मेंशन है, तो आप अप्लाई करने से पहले इन सबको एक बार जरूर रीड कर लेना। एंड नीचे आपको यहाँ पे इन्होंने कुछ प्रेफर स्किल भी मेंशन करी है जो कि आपके पास होगी तो आपको यहाँ पे इस जॉब में ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। जैसे कि आपको यहाँ पे basic A B A P development की नॉलेज होनी चाहिए। साथ ही आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन एंड कस्टमाइजेशन में भी एक्सपीरियंस या उसकी नॉलेज होनी चाहिए। एंड अगर आपको डॉट नेट की नॉलेज है तो भी आपको यहाँ पे ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। तो अब बात करें जॉब के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो आपको यहाँ पे इन्होंने कोई स्पेसिफिक ब्रांच मेंशन नहीं करी है, बट मैं आपको फिर भी बता दूं, अगर आपने B E, B Tech, M E, M Tech, B C A, M C A, B S C, M S C, B Voc, M Voc की है कंप्यूटर साइंस या I T की फील्ड से, तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात करें आपको इस जॉब के लिए कैसे अप्लाई करना है, तो लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। नीचे आपको यहाँ पे I am not a robot पे क्लिक करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले बताना है कि आपको इस जॉब के बारे में कहाँ से पता लगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कुछ पर्सनल डिटेल डालनी है, जिसमें आपको अपना first name, middle name and last name डालना है, अपना यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है, देन अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। देन आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। पर्सनल डिटेल के बाद आपको यहाँ पे अपनी एजुकेशन डिटेल डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कुछ प्रोफेशनल डिटेल डालनी है, जिसके अंदर आपको बताना है कि अगर आपने कोई इससे पहले कोई इंटर्नशिप की है या अगर आपके पास किसी जॉब का एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे उसकी डिटेल डालनी है।
उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कुछ स्किल डालनी है। देन अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है किसी भी कोर्स का, यहाँ पर आपको उसकी डिटेल डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी तीन प्रेफर लोकेशन डालनी है कि आप किस लोकेशन पे जाके काम कर सकते हो। देन आपसे यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स भी मांगी गई हैं। देन नीचे आपको यहाँ पे अपना रिज्यूम अपलोड करना है, अपनी पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करनी है। देन आपको यहाँ पे नीचे आना है, नीचे आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है, आई एग्री पे क्लिक करना है। देन आपको फिर नीचे आना है, नीचे आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है, इन सभी आई एग्री पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे नीचे I am not a robot पे क्लिक करके नीचे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन इस जॉब के लिए सबमिट हो जाएगी एंड आगे का जो भी प्रोसेस होगा लाइक इंटरव्यू, एग्जाम वगैरह, वो आपको आपकी मेल के थ्रू बता दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करें एंड टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.